कलपना लाजमी सुभा सवेरी में आपका स्वागत है थाइंक यू वरी मच धन्यवाद रुदाली और दर्मिया ये दोनों ही आफ़बीट फिल्म्स थी बहुत मुश्किले आई क्योंकि एक अलग किसम की कहानी बताने के लिए बहुत-बहुत कष्ट करना पड़ता है फिर्स्ट फॉल ये नहीं है कि मैं पॉपसली जाके एक कहानी चुनती हूँ जिसके वजे से मुझे इतनी मुश्किलें फेस करना पड़े बत माइ प्रॉब्लम इसके एक आर्टिस्ट होते हुए आइगे अट्राक्टेट पॉपसली इसलिए इस कारण यही कारण है कि एकपल मैने बनाई 1987 में रुदाली मैने बनाई 1991 में और दर्मिया बनाई मैने 1997 में कल्पना कि आपको लगता है कि अगर दर्मिया में औरिजनल कास्ट होती यानि दिंपल कपाडिया और शारुक खान तो यह फिल्म में खेट होती और जादा लोगी से देखते ठीक ही बोल रहे हैं आप ठीक ही कह रहे हैं आप इसलिए जब मैंने स्क्रिप्ट खतम किया मैंने स्क्रिप्ट लिखा था अक्चुली विद डिंपल का पाडिया इन माइंड मैंने तब नहीं सोचा था कि शारुक जैसे सूपरस्टार आगे आके कहेंगे कि मैं एक यूनक का रोल या हम अफ्रडाइट का रोल करूंगा और तब से मुझे एक क्या कहते हैं अप्रिहेंशन था कि यह होगा या नहीं होगा जैसे मैंने सोचा वही हुआ महीने बीट गए फिर शारुक जी ने कहा कि और उनके सेकरटरी ने कहा कि उनके काफी मतलब आगे साइन किये हुए फिल्म्स हैं जो कम्प्लीट करते करते 98 तक पौँट जाएंगे यह मैं बात कर रही हूँ 96 कि तब मैंने सोचा कि छोटी सी फिल्म है विदाउट शारुक या विदाउट डिम्पल भी करें नए लोगों को लें और जो मेरा कहना है स्क्रिप्ट के दर्मिया मैं कह दूँ बट विदाउट शारुक स्प्रेजन्स और विदाउट डिम्पल स्प्रेजन्स दर्मिया चली बंबेई शहर में और अल ओवर इंडिया दस हपते और लॉस नहीं हुआ मैं फ्रांकली बोलूँ आपको मुझे जब एक कहानी सुनती हूँ या न्यूस पेपर आइटम पढ़ती हूँ या मेरा जो एक कीन अब्जवेशन होता है मेरे आसपास अबाउट लाइफ अगर कुछ इंसिडेंट मेरे मन के अंदर एक ठोस पहुंचाता है देन आइफील कि यह मेरा एक ड्यूटी है उसको उभर लाना अन दे स्क्रीम अब मेरा एक नेक्स प्रोजेक्ट जो मैंने देर साल से मैं कोशिश कर रही हूँ अब तक पूरा स्क्रिप्ट कंप्लीट नहीं हुआ अज बाग्गराउंड अफ पॉलिटिक्स कलपना जी आपने भूपेन हजारेका साहब के साथ काफी काम किया है जब भूपेन दा की और मेरी वर्किंग पार्टनर्शिप हुई इट वस अन आटमाटिक एक्सेप्टेंस ऑफ वन अन अदर कि एक मशूर म्यूजिक कंपोजर को मैं कैसे यूटिलाइज कर सकती हूँ मेरे फील्ड में और उनको भी एक चांस मिला कि मैं सिर्फ रीजिनल नहीं बनूँ मैं सिर्फ बंगाल और आसा में जहाँ पे वो राजा है वहाँ पे नहीं रहके उनका जो ब्रिल्लियंट काम है वो ट्रांस क्रियेशन होके रेस्ट अफ इंडिया तक भी पहुँच गया दिल हुम हुम करे गाने के पीछे क्या कहानी है ये गाना एक्चुली दादा ने लिखा था 1940s में आसमीज में बुकु हुम हुम कोरे मूर आए उसका मतलब है मेरा दिल हुम हुम कर रहा है मेरे मदर लैंड के लिए और पूरी पूरा जो गाना था उस कम उमर में ये वादली बाट 18 और 19 उस वक्त ये आसाम का एक नाशनल आंथम जैसे बन गया बट आक्चली जो लिखा है उसके अंदर इट वस मेंट फॉर अवेकनिग ऑफ इंडिया अफ इंडिया अज अ मदर लैंड अब वो उनकी उनका जो मतलब पोईट्री और उनका जो म्यूजिक मुझे ऐसे ही मतलब एफेक्ट किया कि मैंने सोचा था कि जब भी मैं एक फिल्म बनाऊं ये गाना में लेने वाली हूं कल्पिना लाजमी सुभा सवेरे हम से बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया थांक यू